जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे MP ITI open round क्या है। आपको पता है फोर्थ राउंड स्टार्ट कर दिया गया है। फोर्थ राउंड का जो नाम बनाया गया है वो राउंड नाम बनाया गया है इसका ओपन राउंड। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि जो आईटीआई का फोर्थ राउंड का नाम चेंज कर के ओपन राउंड बनाया गया है उसका मतलब क्या है। ओपन राउंड के बारे में पूरी जानकारी को देखेंगे, ओपन राउंड कब से कब तक चलेगा और इसकी क्या प्रोसेस है, ओपन राउंड का मतलब क्या होता है, सारी जानकारी को देखेंगे वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को शेयर कर देना है सभी के साथ में। चलिए सबसे पहले देखते हैं इसकी टाइमिंग, इसकी डेट कितनी रहने वाली है ओपन राउंड के बारे में। तो जैसा कि देख पा रहे हैं MP ITI आपको पता है थर्ड राउंड समाप्त कर दिया गया है। फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड तीन राउंड इस पर समाप्त कर दिए गए। इसके बाद में फोर्थ राउंड स्टार्ट किया गया है। फोर्थ राउंड का नाम यहाँ पर बनाया गया है ओपन राउंड। क्या नाम रखा गया है यहाँ पर? ओपन राउंड इसका नाम रखा गया है फोर्थ राउंड का। और फोर्थ राउंड जो हमारा स्टार्ट होने वाला है, या तो आप दोस्तों फोर्थ राउंड इसे कह सकते हैं या दोस्तों आप इसे ओपन राउंड भी कह सकते हैं, दोनों का मतलब ही एक ही होता है। ओपन राउंड या फोर्थ राउंड हमारा सात अगस्त से स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर पंद्रह अगस्त तक चलेगा। और पंद्रह अगस्त तक क्या क्या प्रोसेस होगी इसमें, पंद्रह अगस्त तक इसमें प्रोसेस होगी। यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, then आपको चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। जब तक आप रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग नहीं करते हैं तब तक आपका आईटीआई की मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता। इसके साथ ही आप अपने रजिस्ट्रेशन को एडिट भी कर पाएंगे, चॉइस फिलिंग को भी एडिट यहाँ पर कर पाएंगे। तो जैसा कि देख पा रहे हैं सात अगस्त से पंद्रह अगस्त तक हमारा जो भी काम होगा वो होगा रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का, ठीक है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग नहीं की है तो जल्दी से कर लीजिए। यहाँ पर सात अगस्त से पंद्रह अगस्त तक यहाँ पर चलने वाला है रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग। रजिस्ट्रेशन किन स्टूडेंट को करना है? रजिस्ट्रेशन केवल उन स्टूडेंट को करना है जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, यानी कि फ्रेशर हैं जिन्होंने अभी तक कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। चॉइस फिलिंग किसे करनी है? चॉइस फिलिंग सभी स्टूडेंट को करनी है, चाहे आप ओल्ड स्टूडेंट हो चाहे आप न्यू स्टूडेंट हो, सभी स्टूडेंट को यहाँ पर चॉइस फिलिंग करनी है। इसका एक नोटिस भी जारी किया गया था। जैसा कि देख पा रहे हैं आप, जब इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर लिखा है महत्वपूर्ण सूचना। महत्वपूर्ण सूचना में लिखा है कि आवेदकों को पिछले किसी भी चरण में की गई चॉइस फिलिंग वर्तमान चरण, यानी कि अगर आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड में जो चॉइस फिलिंग की थी वो फोर्थ राउंड की फोर्थ राउंड में यानी कि वर्तमान चरण में वो चॉइस फिलिंग मान्य नहीं होगी, मान्य नहीं होगी। यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है। ऐसे आवेदक जो प्रवेश नहीं ले पाए हैं, यानी कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया है, उन स्टूडेंट को यहाँ पर फिर से चॉइस फिलिंग करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, उन स्टूडेंट को यहाँ पर फिर से चॉइस फिलिंग करनी होगी। अगर आप चॉइस फिलिंग नहीं करोगे तो फिर आपका एडमिशन नहीं होगा फोर्थ राउंड। तो दोस्तों यहाँ पर आप अच्छे से समझ गए हैं कि फोर्थ राउंड में आपको चॉइस फिलिंग करनी है। इसके बाद मेरिट लिस्ट के बारे में बात करें तो मेरिट लिस्ट हमारी जारी की जाएगी तेईस अगस्त को। जैसा कि लिखा गया है कि चतुर्थ चयन सूची ओपन राउंड समस्त सीटों के कन्वर्जन सहित एवं राज्य के बाहर के आवेदकों को जोड़ते हुए मेरिट सूची जारी की जाएगी वेटिंग लिस्ट के तहत। तो तेईस अगस्त को हमारी मेरिट लिस्ट आ जाएगी। आपने जो चॉइस फिलिंग की है उन चॉइस फिलिंग में किन स्टूडेंट का नाम आया है, किन स्टूडेंट का नाम नहीं आया है, वो हमें कब पता चलेगा? तेईस अगस्त को आपने जो चॉइस फिलिंग की है उस चॉइस फिलिंग के आधार पर आपको कौन सा कॉलेज अलॉट किया गया है वो हमें पता चलेगा तेईस अगस्त को, ठीक है। अब जब तेईस अगस्त को आपको कोई कॉलेज अलॉट कर दिया जाता है तो फिर चौबीस अगस्त और छब्बीस अगस्त को क्या होगा, आपको जो भी कॉलेज अलॉट किया गया है उस कॉलेज में जाकर के आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने होंगे। साथ ही यहाँ पर आपको क्या करना है, ऑनलाइन यानी कि एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आपको अपनी फीस सबमिट करनी होगी। ये दो काम आपको करने हैं 24 से 26 तारीख के बीच में। तो हमारा जो आईटीआई का फोर्थ राउंड या ओपन राउंड कब से कब तक चलेगा, 7 अगस्त से 26 अगस्त तक हमारा ओपन राउंड चलने वाला है। ठीक है, ये बात आपको अच्छा समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे कि ओपन राउंड होता क्या है। तो ओपन राउंड का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, देखिए दोस्तों अभी तक जो राउंड होते थे उनमें क्या होता था, यहाँ पर लिखा गया है कि आरक्षण प्रत्येक व्यवसाय में 50% स्थान उस जिले के आवेदकों के लिए आरक्षित रहेंगे जिस जिले में संस्था स्थापित है, तथा शेष 50% स्थान प्रदेश के आवेदकों से भरे जाएंगे। जिले के आरक्षित स्थान रिक्त रहने पर ओपन राउंड में प्रदेश के आवेदकों से भरे जाएंगे। अभी क्या होता है कि दोस्तों जो फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और थर्ड राउंड हो रहा था, फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड में क्या होता था कि जो सीटें होती थी, मान के चलिए किसी कॉलेज में 50 सीटें हैं तो 50 सीटें हैं तो उन सीटों में से क्या होता था कि 50 सीटें तो जो कॉलेज जिस ज़िले में स्थापित है उस ज़िले के स्टूडेंट के लिए ही सीटें इसमें रिजर्व रहती थी। यानी कि जो कॉलेज जिस ज़िले में स्थापित है केवल उस ज़िले के स्टूडेंट ही जो कि 50 सीटों में एडमिशन करवा सकते थे। लेकिन जो बाकी की 50 सीटें होती थी उसमें ज़िले के स्टूडेंट तो एडमिशन ले ही लेते थे, साथ ही अदर ज़िले के यानी कि जो दूसरे ज़िले हैं मध्य प्रदेश के, उस ज़िले के स्टूडेंट के लिए यहाँ पर 50 सीटें रिजर्व रहती थी। इन 50 सीटों में केवल मध्य प्रदेश के जो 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 ज़िले में, जिस ज़िले में जो कि कॉलेज स्थापित है, मान के चलिए ग्वालियर में, ये मान के चलिए ग्वालियर है और ग्वालियर में यहाँ पर टोटल 100 सीटें हैं, जिसमें से 50 सीटें तो केवल ग्वालियर ज़िले के स्टूडेंट के लिए होंगी और बाकी की जो 50 सीटें हैं वो 50 सीटें वो अदर ज़िले के स्टूडेंट के लिए भी रहेंगी। यानी कि क्या होगा कि जो 50 सीटें हैं इस 50 सीटों में तो केवल ग्वालियर के स्टूडेंट ही एडमिशन ले पाएंगे, लेकिन जो बाकी की 50 सीटें होंगी उन 50 सीटों में ग्वालियर के तो एडमिशन ले ही लेंगे, साथ ही अदर ज़िले के जैसे कि मुरैना हो गया, यहाँ पर हमारा सतना हो गया, हमारा सागर हो गया, भोपाल हो गया, इंदौर हो गया, उन ज़िले के स्टूडेंट इन 50 सीटों में एडमिशन लेते थे, यानी कि उनको ये 50 सीटों से मतलब नहीं रहता था। तो ये होता है open round first second third round में जो अभी तक रिजर्वेशन दिया जाता था, जो मेरिट लिस्ट जारी की जाती थी, जो इसी के बेसिक पर जारी की जाती थी। लेकिन अब यहाँ पर क्या होगा कि अब जो अब दोस्तों जो फोर्थ राउंड स्टार्ट किया गया है, अब जो फोर्थ राउंड में कौन सा राउंड बना दिया गया है, ओपन राउंड। अब जो ओपन राउंड में क्या होगा कि बाकी की जो सीटें भरी गई, यानी कि जो फोर्थ राउंड आएगा उसमें क्या होगा, उस ज़िले में जो आरक्षित रिक्त रह जाएंगे, यानी कि जो सीटें रिक्त रह गई जिन कॉलेज में जितनी भी सीटें रिक्त रह गई हैं, अब उसमें ये सिस्टम ख़त्म कर दिया है। यानी कि फोर्थ राउंड का मतलब कर दिया है ओपन राउंड। ओपन राउंड का मतलब होता है खुला राउंड, और खुला राउंड का मतलब है कि इसमें जो 50% और 50% का रिजर्वेशन बनाया गया था अब वो यहाँ पर ख़त्म कर दिया है। मान के चलिए किसी कॉलेज में 100 सीटें हैं, ठीक है, मान के चलिए किसी कॉलेज में 100 सीटें हैं, अब उस 100 सीटों में पहले 50-50 का रिजर्वेशन रहता था, अब यहाँ पर 50-50 का रिजर्वेशन ख़त्म कर दिया है। अब 100 ही सीटें मानी जाएंगी और इस 100 सीटों पर सभी स्टूडेंट एडमिशन लेंगे, चाहे वो कॉलेज उस ज़िले के जो कि उस ज़िले में स्थापित हो और ज़िले के स्टूडेंट ही उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, और बाकी के अदर ज़िले के जो भी स्टूडेंट हैं उस ज़िले के स्टूडेंट भी वहाँ पर एडमिशन करवा सकते हैं अदर ज़िले में, ठीक है। यहाँ पर अच्छे से बात समझ में आ गई, मैंने आपको पूरी क्लियर बात समझा दी कि ओपन राउंड का मतलब क्या होता है। ओपन राउंड का मतलब होता है खुला राउंड, ठीक है। अब दोस्तों ओपन राउंड का मतलब और क्या रहता है, ओपन राउंड में क्या होता है, तो देखिए नवीन रजिस्ट्रेशन तथा पूर्व के रजिस्ट्रेशन को मिलाकर के, यानी कि जो नए रजिस्ट्रेशन होंगे और जो पहले जो रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं उन सभी रजिस्ट्रेशन, उन सभी चॉइस फिलिंग को मिलाकर के साथ ही बाहर के जो भी स्टूडेंट हैं, यानी कि अदर स्टेट के जो भी स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट के रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग को मिलाकर के एक नई मेरिट सूची जारी की जाएगी। और साथ ही ओपन राउंड में मतलब क्या होता है कि मेरिट सूची तो जारी की जाएगी, प्लस यहाँ पर वेटिंग लिस्ट भी जारी की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, वेटिंग लिस्ट भी जारी की जाएगी। मान के चलिए किसी स्टूडेंट का यहाँ पर नाम आ गया और किसी स्टूडेंट का यहाँ पर नाम नहीं आया है, तो नाम नहीं आया है तो उसको क्या करेंगे, वेटिंग लिस्ट में डाल देंगे। अगर आपका वेटिंग लिस्ट में नाम आ जाएगा और अगर आपकी वेटिंग लिस्ट में नाम आ गया और मान के चलिए जो जिस स्टूडेंट का मेरिट में नाम आता है वो मेरिट वाला स्टूडेंट नाम जो कि एडमिशन नहीं करा पाता है, तो फिर आपकी वेटिंग क्लियर हो जाएगी और आप वेटिंग से मेरिट में पहुँच जाएंगे। और जब मेरिट में जब जैसे ही पहुंच जाएंगे आपका एडमिशन क्लियर हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर आपको दो फायदे होंगे, एक तो मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आ गया तो, तो ठीक है, अगर वेटिंग में नाम, नाम आ जाता है तो फिर आप मेरिट में पहुंच जाएंगे। यानी कि इस बार दो लिस्ट जारी की जाएंगी, एक तो मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और एक हमारी वेटिंग लिस्ट भी यहाँ पर जारी की जाएगी। और साथ ही यहाँ पर क्या किया जाएगा, यहाँ पर समस्त सीटों का कन्वर्जन कर दिया जाएगा। अब कन्वर्जन किया जाएगा क्या मतलब होता है कि जो भी रिजर्वेशन दिया जाता था ओबीसी का, एससी का, एसटी का, ये सभी रिजर्वेशन को यहाँ पर समाप्त कर दिया जाएगा। जो अभी तक यहाँ पर रिजर्वेशन दिए गए थे, जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ, वर्टिकल आरक्षण और यहाँ पर जो हो-, जो कि हॉरिजॉन्टल आरक्षण होता है, हॉरिजॉन्टल महिलाओं के लिए लगता है और वर्टिकल आरक्षण होता है वो पुरुषों के लिए लगता है, साथ ही महिलाओं के लिए भी लगता है। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि आरक्षण श्रेणी के लिए व्यवसाय में प्रवेश हेतु पात्र उम्मीदवार उपलब्ध न होने पर क्या किया जाएगा कि कन्वर्जन राउंड उपरांत रिक्त सीटों को मिलाकर के एक अन्य श्रेणी में परिवर्तन कर भरा जा सकेगा। यानी कि मान के चलिए यहाँ पर हमारा अनुसूचित जनजाति का कोई स्टूडेंट है, एससी का कोई स्टूडेंट है, ठीक है, और एससी की सीटें 20 खाली हैं, ठीक है। टोटल अभी फोर्थ राउंड के लिए 20 सीटें हैं और 20 सीटों में से अभी स्टूडेंट केवल 10 ही मिले हैं, तो बाकी की 10 सीटें खाली रह जाएंगी। अब क्या किया जाएगा, इसमें कन्वर्जन किया जाएगा और बाकी के जो अदर कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, एसटी के मान लीजिए, तो यहाँ पर जो एसटी के जो स्टूडेंट की संख्या है यहाँ पर 30 हो गई और यहाँ पर टोटल सीटें 20 खाली हैं। अब यहाँ पर 10 की कमी पड़ेगी, जब 10 की कमी पड़ेगी तो इन 10 को यहाँ पर मिला दिया जाएगा। कहाँ पर मिला दिया जाएगा, एससी में मिला दिया जाएगा। यानी कि अगर हम सीधी सी भाषा में कहें तो जो रिजर्वेशन है एससी एसटी ओबीसी, वो रिजर्वेशन ख़त्म हो जाएगा, कन्वर्जन ख़त्म, कन्वर्जन राउंड बना दिया जाएगा। और कन्वर्जन में क्या होता है, ओपन राउंड होता है और ओपन का मतलब खुला होता है, यानी कि इसमें सभी चीज़ें खुली हुई होती हैं। यहाँ पर रिजर्वेशन का कोई मतलब नहीं रहता है। यहाँ पर दो लिस्ट जारी की जाती है, मेरिट लिस्ट और वेटिंग लिस्ट। यहाँ पर मैंने ओपन राउंड के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से बता दी है आपको। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।